तो हर घर की कहानी देखकर मैं ये सारी कहना चाहूंगी कि खुद की दुख कभी भूल नहीं पाई और बहु की दुख समझ नहीं पाई बेटे की मा होने के गुरूर में खुद भी बेटी थी ये भूल गई वो भी कभी अलग हुई थी अपने सास ससुर्प परिवार से कहते हैं कि बहु की बारी आई तो ऐसा क्यों लगा कि बहु की मा बाप ने अच्छे संसकार नहीं दिये बहु का अलग होना क्यों बुरा लगा कभी ये नहीं सोचा कि सायद पहले का किया हुआ कर्मों का यही फल है कहते हैं कि ध्यान से देखो तो हर घर की यही कहानी है सास भी कभी बहुत ही बस यही बात दुरा लिए